दोस्तों Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों जो आखिर कल के डेट में एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कमेंट आया हुआ था और ये समस्या सभी लोगों की है, लगभग बहुत ज़्यादातर लोगों की है। ठीक है, इस वीडियो में यही जाने जो आखिर नहीं मिलेगा moratorium कौन सी केस में, ऐसी कौन सी सिचुएशन है जिस सिचुएशन में आप एलिजिबल होते हुए, मैंने क्या बोला ध्यान से सुनिएगा, इस ऐसा सिचुएशन जिस सिचुएशन में आप moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग के लिए एलिजिबल हैं RBI के रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 की पॉलिसी के अनुसार, बावजूद इसके आपको आपकी जो moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग की रिक्वेस्ट है बैंक रिजेक्ट कर सकती है। ध्यान से सुनिएगा, और ऐसा कौन सा सिचुएशन है वो सिचुएशन इस वीडियो में बात करेंगे। यदि आपका Loan अकाउंट स्टैंडर्ड है और आपको Loan पर moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग नहीं मिल रहा है तो भी देख लीजिए, यदि आपका Loan एनपीए है और नहीं मिल रहा है तो भी देख लीजिए, दोनों सिचुएशन में बैंक जो है इधर उधर कर सकते हैं। इधर उधर करने का मतलब आपका रिक्वेस्ट को पेंडिंग या रिजेक्ट कर सकती है। ठीक है, पछतावा होने से बेहतर है वीडियो देख लीजिए, देखेंगे तो सीखेंगे, नहीं देखेंगे तो पछताएंगे। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ देखिए फाइनेंस मिनिस्ट्री RBI के ही अंडर है, इसीलिए यहाँ पर ये सारी चीज़ आपको समझना बहुत ज़रूरी है। चलिए, यदि आप हम आपका अपना प्यारा चैनल Arallywood टेक पर माफ़ी चाहेंगे Arallywood पर या Arallywood टेक तो एक ही चैनल है सब, Arallywood पर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके यहाँ से सीधा ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, कुछ भी पूछना हो कमेंट कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपका अपना नंबर वन चैनल है वर्ल्ड का Arallywood, और Arallywood पर देखते रहिए वीडियो वगैरह, टेंशन फ्री होते रहिए और सीखते रहिए। चलिए बात करते हैं दोस्तों, आखिर ऐसा कौन सा सिचुएशन है और कमेंट किसने किया था, उसका एग्जैक्ट कमेंट पढ़ेंगे और फिर आपको उसका समाधान बताएंगे। हंड्रेड परसेंट लिख के ले लो, पूरी दुनिया में कोई नहीं बताने वाला है इस तरह का, इस तरह से समाधान, और हंड्रेड परसेंट वही समाधान है जो बैंकों को भी राजी है होगा और आप भी राजी होंगे उस पर। देखिए कल वाली जो वीडियो आई थी दोस्तों, कौन सी वीडियो में कमेंट है आप चाहो तो जाके देख सकते हो। ठीक है, ये जो फाइनेंस मिनिस्ट्री वाली जो कल के डेट में वीडियो आई थी, कल यानी बोले तो अठारह अठारह नहीं सत्रह तारीख, हाँ सत्रह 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 जून 2021 यानी कल वाली, क्योंकि वीडियो देखेंगे लोग दो तीन दिन, पाँच दिन, छः दिन, छः महीने, साल भर के बाद ही, तो इसीलिए डेट जानना जरूरी है। सत्रह जून को आई थी कमेंट, तो आप ही उसका कमेंट जाके पढ़िए। ठीक है, इसमें कमेंट किसका था और ये समस्या लगभग बहुत से लोगों की है। ठीक है, यहाँ पर देखिए कमेंट है दोस्तों संजय मेहता साहब का है। संजय मेहता जी क्या लिखते हैं, यहाँ पर कमेंट किया हुआ है इन्होंने, जो कमेंट में लिख रहे हैं ये, सर स्टैंडर्ड होने के बाद भी Hdfc वाले <clears throat> moratorium नहीं दे रहा है, बोल रहा है कि ऐसा अप्रूवल नहीं मिला है, जबकि अभी तक मेरा ईएमआई पेड करता आया हूँ। ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन समझ में आ गई आपको? इसका आंसर इन्होंने, आंसर भी इन्होंने संजय मेहता साहब ने खुद ही दे दिया है। देखिए यहाँ पर बैंक, सबसे पहले एक चीज़ जान लो, RBI की रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 वाली जो पॉलिसी थी इसके तहत आपको टू इयर्स का moratorium मिलता है और टू इयर्स का रीस्ट्रक्चरिंग मिलता है। लेकिन ये सब देगा कौन? ये सब देगा बैंक। कैसे देगा दोस्तों? बैंक देगा, और बैंक अपने सोल डिस्क्रिशन का इस्तेमाल करेगा। सोल डिस्क्रिशन यानी बैंक के इच्छा के ऊपर डिपेंड करेगा, वो आपकी सिचुएशन को देखते हुए वो आपको दे भी सकती है, नहीं भी दे सकती है। यदि उसको लगेगा जो आपका इनकम वायबल है, वायबिलिटी है आपके बिजनेस में, आपके जॉब में, तो वो देगा, अदरवाइज नहीं देगा। ध्यान से सुनेगा। अब क्या चीज़ है वो उसका, लेकिन इसका मेन कारण क्या है? देखिए सबसे पहले इसको क्यों नहीं मिला? RBI ने तो कहा था ना, यदि आपका Loan अकाउंट स्टैंडर्ड है और आप स्टैंडर्ड है इकतीस मार्च 2021 तक तो आपको moratorium या रिस्ट्रक्चरिंग मिलेगा। लेकिन इसमें बहुत बड़ी चीज, काफ़ी सारी चीज़ें छुपा हुआ है जो आपको समझना ज़रूरी है। यदि आप डीप में नहीं जाएंगे तो ऐसे धक्का खाते रहेंगे। ध्यान से सुनिएगा यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। हाँ, एक चीज़ बताओ आप, आपने अभी तक ईएमआई पेड किया है? किया है, ठीक है, पेड किया है, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब बताओ आप, बैंक वाले जो होगा वो सब समझ जाएंगे। आप अभी तक ईएमआई पे कर रहे हो, आपने क्या लिखा है यहाँ पर दोस्तों? आपने लिखा मेरा ईएमआई पेड करता आया हूँ, जबकि अभी तक, अभी तक, अभी तक बोले तो आज है दोस्तों 18 जून है, 18 छः 2021 तक, और कल थी 17 जून। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब आपकी जो जून तक की ईएमआई है, जून 2021 तक की जो ईएमआई है वो आपका पेड है, क्लियर है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब बैंक ये समझती है जो आपको फाइनेंस की, फाइनेंशियल इशू, फाइनेंशियल स्ट्रेस नहीं है। समझ में आ गई बात आपको? इसका सिर्फ और सिर्फ यही मतलब है, बैंक के लैंग, बैंक वालों को, बैंक NBFC वाला यही समझेगा जो आपको पैसे की कोई दिक्कत ही नहीं है, तभी तो आप ईएमआई पे कर रहे हैं। और RBI ने क्या कहा था? RBI ने तो यही कहा था जो 31 मार्च 2021 तक आपका Loan अकाउंट स्टैंडर्ड होना चाहिए। What is meant by this? इसका मतलब ये हुआ जो आपकी ईएमआई 31 मार्च 2021 तक पेड है, यानी मार्च का ईएमआई पे है, और उसके बाद यदि due to Covid nineteen, due to Covid nineteen की वजह से आपकी ईएमआई अप्रैल, अप्रैल, मई और जून की नहीं पे कर पा रहे हैं, यदि आप नहीं पे कर पा रहे हैं, यही तो दिक्कत है, यही तो फाइनेंशियल हार्डशिप है, यही तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। जब आप पेमेंट कर ही रहे हैं, चाहे वो इधर से करें, चाहे उधर से करें, चाहे कहीं से भी लेके करें, बैंक को ये थोड़ी देखेगी जो आपने कहीं से लेके किया है, किससे लेके किया, नहीं लेके किया, वो नहीं देखेगी। वो वो ये देखेगी जो आपकी ईएमआई रेगुलर आ रही है, it's mean कि आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है।
ठीक है, तभी तो आप ईएमआई पे कर रहे हैं। तो यही एक बहुत बड़ी रीजन है दोस्तों जो आपको इस केस में हो सकता है बैंक आपका moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग का रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दे, ठीक है, क्योंकि बैंकों के पास वो सबूत होनी चाहिए जो आपके पास आपको दिक्कत नहीं, दिक, आपको दिक्कत है पैसे की, और बैंक ये कैसे देखेगा जो आपको पैसे की दिक्कत है? वो तो ऐसे ही सब आप खुद समझो ना, आपको, आपको कि, आ, किसी ने पैसे देने हैं और उनको पैसे की दिक्कत होगी तो वो आपको पैसा देगा नहीं देगा, ठीक है। जब उसको पैसे की दिक्कत होगी भी और वो कहीं से अरेंज करके यदि आपको देगा तो आप क्या समझो, आप तो समझोगे जो उसको तो दिक्कत ही नहीं, चाहे वो कहीं से भी लेकर आए, ठीक है, कहीं से भी लेकर आके दिया हो। ठीक इसी तरह से बैंक भी समझती है जो आप यदि रेगुलर तरीके से दोस्तों ईएमआई पे कर पा रहे हैं तो आपको पैसे की दिक्कत नहीं है और आप moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग बैंक के सोल डिस्क्रिशन, RBI ने साफ साफ कह दिया, at the sole discretion of the lenders, वो डिसाइड करेगा आपके एप्लीकेशन को एवेल्युएशन करते टाइम पर जो आपको moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग मिल सकता है नहीं मिल सकता है, ठीक है। सिर्फ यही रीज़न है जो आपको आपका जो रिक्वेस्ट है वो अभी तक रिजेक्ट हुआ है, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा दूसरा बात, दूसरा बात ये है दोस्तों जो अब देखिए, अब दूसरा बात क्या है जरा मैं वो बताता हूँ आपको। अब देखिए दूसरी बात क्या है दोस्तों, अब मिलेगा कैसे इसको, संजय मेहता साहब को मिलेगा कैसे? देखिए इसके लिए आप देखिए आपकी चाहे हेल्थ की दिक्कत हो, कोई परेशानी हो या कोई और दिक्कत हो, तो आप बैंक एक आध ईएमआई जब डिफ़ॉल्ट हो जाएगी दोस्तों, ठीक है, डिफ़ॉल्ट जब होगी तो ही जाके आपको कुछ होगा। इसका मतलब हम ये नहीं कह रहे हैं जो आप डिफ़ॉल्ट कर दीजिए, ध्यान से सुनिएगा, इसका मतलब हम ये बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं, हमारा कहने का इंटेंशन ये बिल्कुल भी नहीं है जो आप ईएमआई डिफ़ॉल्ट कीजिए। यदि आप ईएमआई डिफ़ॉल्ट होगा इसकी भी कोई गारंटी नहीं है जो बैंक वाला दे ही देगा। तो बेटर है आप जब ध्यान सुनिएगा, अब जो मैं बात बता रहा हूँ, इस आप अभी तक यदि ईएमआई आप चला रहे हैं, आप पे कर पा रहे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है जो आप ईएमआई की पेमेंट को कंटिन्यू कीजिए, ओके रहने दीजिए, ठीक है, चलने दीजिए इसको, ठीक है। और जब आप बुरे से बुरे सिचुएशन देखिए, मार्च, ठीक है, अप्रैल और मई और ये जून है, ये क्या आ, मार्च अप्रैल में ये तीन महीना तो दुनिया का सबसे खतरनाक और बुरा दिन था इंडिया के लिए, ठीक है। मार्च अप्रैल में जब इस सिचुएशन में भी जब आप ईएमआई पे कर पा रहे हो मेहता साहब, तो आप समझ लीजिए जो बैंक बहुत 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 ज़्यादा समझदार है, समझ गए बात को, बैंक बहुत बहुत ज़्यादा समझदार है, तो वो आपको बिल्कुल भी ऐसा <laughs> नहीं चाहेगा जो आपको moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग दे दें, ठीक है।
बुरे, बुरा मत मानिएगा इस चीज़ को, यदि मैंने हंस दिया तो बुरा बिल्कुल भी मत मानिएगा, क्योंकि ये ऑटोमेटिक प्रोसेस है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। इसीलिए यही एक रीज़न है जो आपको बैंक NBFC वाला moratorium नहीं दे रहा है। अभी देखिए, यदि आप कंटिन्यू ईएमआई पे कर पा रहे हैं तो आप यकीन मान के चलिएगा आपका सिबिल जो है, सिबिल जो है बोनाफाइड बना रहेगा, बोनाफाइड बना रहेगा, ठीक है। तो आपको कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। और यदि आप अभी तक, चाहे आपका कोई भी Loan हो, Credit Card हो, आपकी ईएमआई रेगुलर तरीके से ऑन टाइम गया हुआ है तो आपकी जो सिबिल है 750 से अबव ही होगा और ये आपके लिए दुनिया का सबसे बड़ा खुशनुमा पल होगा यदि किसी बोरोवर्स का CIBIL Score 750 या इससे ऊपर रहता है तो, ठीक है। और ये आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। अब आपको आपकी इसके लिए इसका समाधान क्या है, अभी आप बिल्कुल भी moratorium मत लीजिए। यदि आप moratorium लेंगे तो एक महीने के चक्कर में, दो महीने के चक्कर में, तीन महीने के चक्कर में आपको बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा। इतना ज़्यादा नुकसान होगा कि आप सपने में भी नहीं सोच सकते हैं, ठीक है। और फिर जब लेंगे तो अभी जितना पछता रहे, नहीं मिलने पर तो परेशानी हो रही है, इनसे कहीं 10 गुना ज़्यादा, 15 गुना, 20 गुना ज़्यादा परेशानी उस टाइम पर खड़ा हो सकता है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा चार्ज लगाते हैं, पेनाल्टी लगाते हैं और इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट लगाते हैं, इंटरेस्ट लगाते हैं, जीएसटी वगैरह लग, लगेगा और टेन ईयर भी एक्सटेंड, पता नहीं कितने सारे चार्जेस लगता है। ये सब हम लोग जानते हैं, आप भी जानते ही हो। लेकिन वो टाइम जो होगा ना मिल, मिलने के बाद, वो बहुत दिक्कत वाली बात होगी। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपको बुरे दौर से निकल कर अब आप अच्छे दौर में जा रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है आप ईएमआई बिल्कुल कंटिन्यू पे कीजिए और कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। बैंक को छोड़ दो, दे रहा है तो, तो भी ठीक है, नहीं दे रहा है तो भी ठीक है। अभी आपका फोकस होना चाहिए, जो आपकी ध्यान से सुनिएगा, आपकी इनकम को किस तरह से इंक्रीज करें, ठीक है। आपकी जो इनकम है इसको किस तरह से इंक्रीज करें, ये आपकी मेन फोकस होनी चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं जो आपको बैंक किस वजह से नहीं दे रहा है और जो जिस वजह से वो नहीं दे रहा है, ये आपके लिए भी विन विन सिचुएशन है और बैंकों के लिए भी विन विन सिचुएशन है। क्यों? क्योंकि बैंकों को भी, बैंक और आपके बीच का रिलेशनशिप जो है दोस्तों, बैंक और आपके बीच का रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, स्ट्रॉन्ग हो रहा है। और आपको भविष्य में यदि Loan की ज़रूरत पड़ती है तो सबसे पहले Loan बैंक आपको देगी और जिन्होंने रीस्ट्रक्चरिंग या moratorium लिया है तो उनको दिक्कत होगी, उसको कंसिडर करने में बैंक थोड़ी हिचकेगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हो जो आप सारी सिचुएशन समझ गए होंगे और अब आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेंगे जो आपको बैंक वाला क्यों नहीं दे रहा है, ठीक है। हम समझ सकते हैं आपकी फीलिंग को, हम समझ सकते हैं आपकी सिचुएशन को, लेकिन बैंक भी समझ सकती, समझती है सारी चीज़, लेकिन बैंक Loan लेने के केस में बैंक कैसे समझती है? बैंक तो ये समझेगी बैंक की ईएमआई आ ही रही है, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात ही नहीं, जब दिक्कत आएगी तब देखा जाएगा, ठीक है। जब दिक्कत आएगी तो आपके लिए भी दिक्कत आएगी और बैंकों के लिए भी दिक्कत आएगी। आपके लिए दिक्कत ज़्यादा आएगा और बैंक के को दिक्कत कम। बैंकों का तो पैसा प्रॉफिट में जा ही रहा है, उसको कौन सी दिक्कत है, ठीक है। तो दिक्कत तो हमें होगी, दिक्कत तो आपको होगी, इसीलिए आप ईएमआई बिल्कुल भी मत रोकिए। इतना जब दुख दर्द झेल ही लिया, थोड़ा दिन और झेल लें और थोड़ा पैसा वगैरह अर्निंग कर लें, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. अब चिंता मत कीजिए, नहीं दे रहा है बैंक moratorium तो कोई बात नहीं है, मैं नहीं देने दीजिए। लेकिन यदि आपको लगता है जो सिचुएशन और ज़्यादा वर्सन हो सकता है, आप सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है आपकी, बैंक यदि moratorium नहीं देता है तो, तो जाके अभी भी टाइम है। जो अभी यदि मान लीजिए आपका इन फ्यूचर जून का ईएमआई कुछ हो गया, इधर उधर हो गया, जुलाई का हो गया, तो भी बैंक का, बैंक का अपनी पॉलिसी है, ठीक है, बैंक का अपना पॉलिसी है। RBI का रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत वो यदि आपने अप्लाई किया होगा तो दे सकता है, वो उसका सोल डिस्क्रिप्शन है। देख लीजिए मैंने कितनी सारे पॉइंट इतने ही, इतनी ही इतना छोटा सा क्वेश्चन में आपको समझा दी, कितनी सारी बातें मैंने बता दी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.